काईज आज की वीडियो में पन बात करेंगे हुंडाई बेयॉन के बारे में जो की एक मिनी क्रॉस ओवर हैं ये सबसे ज़ादा मोस्ट अफोडेवल सुवी ऑफ इंडिया के अंदर आने वाली है इसकी टेस्टिंग कई बार इंडिया के अंदर देख चुके हैं लोगा सो बे अब वो किस नाम से आएगी वह तो कंफर्म नहीं है पर टोटली यहाँ पर एक बात पकी है कि टाटा एच्वेक्स और हुंडाई बियॉन में काफी ज्यादा तगड़ा और मेजर कॉम्पेटिशन होने वाला है अज की वीडियो में बात करेंगे हुंडाई बियॉन के करने का यानि कि आप ओवर डाई 20 के आपको अब मीनी क्रोस ओवर ज्यादा अफोर्ट करना चाहिए क्योंकि हम एक बात पता है कि सबसे ज्यादा बिकने वाली कार इंडिया के अंदर फिलाल के शेत्र में जो है वह है एसुवी सेग्मेंट है सो क्या मिनी क्रोस ओवर सेग्मेंट ज्यादा चल पाएगा नहीं चल पाएगा इन सारी बातों के बारे में इस वीडियो में आपन डिसकस करेंगे सब्सक्राइब बाजू में बैल आइकन होगा उसको जरूर सप्राइब करें वहना क्या है नोटिफिकेशन नहीं जाते बैल आइकन दबाए बिना वो मुझसे कुछ पूछना है तो आपने इंस्टाग्राम आइडी को जरूर फॉलो करें मेरा इंस्टाग्राम आइडी है दो आइड विडाव विश्टिंग टाम लैट्स गेट स्टाटेड अगा इस एक बात क्लियर यहां पर जो हुंडाई ब्यॉन है वह एस्प्रेसो कोईड और रेडिवो से कॉंपेटिशन नहीं करने वाला क्योंकि जो उनकी डामेंशन रहेंगी वह कॉंपेक्ट हैजबेक क पर रहेंगी जैसे कि अपन स्विफ्ट को जानते हैं ट्यागों को जानते हैं ग्रेंड इटन को देख लें अगर हम तो डोटली यहां पर जो कंपरिशन होने वाला है हुंडाई बियॉन का वह ग्रेंड आइटन नियॉस के परलेल ही होने का क्योंकि यहां पे जो मेजर अं वो तीनों चीज़े ही similar हमें Hyundai Beyond में भी देखने को मिलेगी, major अंतर यहां पर हमें height में देखने को मिलेगा, compact SUV को ध्यान में रखते हुए, यहां पर जो height है वो ज़्यादा रहेगी Grand I-10 Nuance के comparison में, और यहां पर Tata भी पीछे पीछे Hyundai Beyond को ठकर देनी के लिए, अपनी HB-XB जल है, guys यह जो segment है, वो espresso quid से कहीं गुना ज़्यादा अलग है, क्योंकि Hyundai Beyond की dimension हर तरीके से अलग होगी, espresso quid के comparison में definitely, तो सबसे ज़्यादा जो main competitor खेलाएगा Hyundai Beyond का, वो premium hatchback segment भी नहीं रहेगा, वो रहेगा compact hatchback segment totally, जैसे कि जो आपको घप स्यादा confusion होता है, premium hatchback और compact SUV में, वह confusion आपको, अब यहाँ पे mini crossover के बीच में और compact hatchback के बीच में जरूर से जरूर होगा, guys अगर बात करें the design of Hyundai Beyond, तो सबसे पहले जो teaser launch करा था, उसमें इनकी headlights show की गई थी, जो की काफी ज़्यादा sleek थी, and secondly यहाँ पे हमें LED tail light को option देखने को मिला था, जो की vertical shape में थी totally, well है कि इसको जो design है, वो हम काफी ज़्यादा premium नहीं है, या फिर अच्छा तो है, यह बात तो पकी है, बट कुछ नयापन नहीं है इसके design में, अगर आप Grand Eye 10 News को देखोगे, तो उसी तरीके का similar और parallel design आपको यहाँ पे Hyundai Beyond का देविदे देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपक Hyundai की large और massive grill देखने को मिल जाएगी, as parallel to that Grand Eye 10 News और fog lamp का option आपको वही पे नीची की तरफ देखने को मिल जाएगा, and again यहाँ पे जो teaser आया था, वहाँ पे halogen headlamps का option देखने को मिलाता, हाँ, probably यहाँ पे top end variant में आपको projectors का जरूर से जरूर option देखने को मिल जाएगा, पर LED projector होगा या फिन नहीं, यह confirm बात नहीं है, coming to the side view और side logo, तो वो भी Grand Eye 10 News के लगबग parallel ही दिखता है, जो length है, वो almost Grand Eye 10 News के बराबर ही रहेगी, apart from that, यहाँ पे एक बार और पकी है, जो width है, वो भी Grand Eye 10 News के लगबग totally same ही रेने वाली है, पर जो height है, वो Neos से जादा बड़ी हो cross over का नाम दिया गया है, तो एक बात पकी है, अंदर की दरफ आपको यहाँ पे जो headroom है, वो काफी जादा बढ़िया और बहतर मिलेगा hatchback के comparison में, तो हो सकता है मेरी ख्याल से, आने वाले time में आपको definitely mini cross over जादा पसंद आएगी, कोई भी compact hatchback के comparison में, क्योंकि जिस तरीके से SUV को लोग प्यार दिखा रहा है, इंडिया के अंदर, उस तरीके से तो mini cross over इंडिया के अंदर काफी जादा चलने वाली है, यहाँ पे wheel configurations की बात करें, तो उनमें भी आपको जादा changes देखने को नहीं मिलेंगे, similarly 14-15 inches के wheel options आपको यहाँ पे beyond में देखने को मिल जाएंग मैं के सकता हूँ, जो side design है, वो almost identically parallel है Grand I-10 Neos के comparison में, Hyundai ने गारी तो अच्छी निकाल दी है, पर उसमें कुछ unique design नहीं है, कुछ USB नहीं दिख रहा है, जो Grand I-10 Neos से ऐसा लग रहा है कि उसकी height को बढ़ा के Hyundai Beyond का नाम दे दिया गया है, पर most probably design के field में अभी यहाँ पे पक् इंटीरेट्स रिवील नहीं हुए है, पर यह teaser देखा गया है कि ब्राउन कलर के इंटीरेट्स शो हुए है, जा पर seats आपको brown wrapped देखने को मिल जाएंगी, most probably top end models में आपको leather wrapped seats देखने को मिल जाएं, चुकि एक क्रॉस ओवर है, एसपर comparison में, और dashboard का design I know की केसा होगा, क्यो Apart from that, यहाँ पर engine options की बात करें, तो वही 3 same engine options मिलेंगे, जो कि आपको grandite and neos में देखने को मिलते हैं, याने की 1.2 liter petrol engine, 1.5 liter diesel engine, and last is the 1.0 liter turbo GTI, तीनो engine option ही काफी ज़दा important है, और होना भी चाहिए, जो कि इसको main USP बनाते हैं engine options में, क्योंकि turbo नहीं होगा, तो काफी ज़दा ही है, यहाँ पर Hyundai Beyond की कहानी, मेरे ख्याल से यह काफी ज़दा competition खा जाएगा कहीं हद तक compact hatchbacks का, क्योंकि जिस तरीके से लोग यहाँ पर SUVs को पसंद कर रहे हैं, Hyundai Beyond की अभी इतनी ही information आई है, पर यह बात पकी है कि इंडिया के अंदर जो सबसे पहले mini crossover देखने को मिलेगी वो Hyundai Beyond ही होगी, एक बात और बता दो कि अगर आपने इसको compare करते हैं, compact SUVs से जिसे कि Nissan Magnet 2 और Renault के गर होई, तो वो भी ज़्यादा काफी ज़्यादा काम कर रहे हैं, और वो तो आपको इसी price range के अंदर compact SUVs दे रहे हैं, ना कि mini crossovers, तो आप मुझे comment करके बताएगे कि आप क्या ज़्यादा प्रिफर करेंगे, mini crossover, Hyundai Beyond को या फिर compact SUV को उसी बहुम है, जिसे कि Nissan Magnet या फिर Renault के गर, आप मुझे एक और चीज़ कमेंट करके बताएगे, क्या मैं comparison बन रहा हूं, Hyundai Beyond, Nissan Magnet, Renault के गर के बीच में, या Tata HBX के बीच में, ताकि आपको clear confusion दूर हो पाएगे कि आपके लिए आखिर कौन सा तुदा भैतर option है, mini crossover, hatchbacks या फिर compact SUV, so guys this is all about the Hyundai Beyond, I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा, तो like, subscribe and share जरूर कर देना, and guys finally thanks for watching,